दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi जी कहीं जाएं तो बेशक खुद दर्जनों कैमरे लेकर कहीं भी पहुंच जाएं ताकि सबको पता चलना चाहिए कि भाई साहिब आए हैं और कहां जाएंगे, आगे क्या करेंगे, खाएंगे पिएंगे कैसे, सब कुछ पता चले। लेकिन अपने नेताओं से मोदी जी कह रहे हैं कि जनता के बीच जाना ना तो वीआईपी बनकर मत जाना, आम इंसान बनकर जाओ और उनको बताओ कि केंद्र सरकार क्या योजना चला रही है। प्रधानमंत्री narendra modi जी को क्या 2023 के नतीजों से इतनी घबराहट हो रही है कि मोदी जी सीधा 2024 की तैयारी में जुट गए, वो भी इतनी जल्दी। 2023 के लिए हजारों पापड़ बेलने के बाद भी ऐसा लग रहा है कि हार दरवाजे पर खड़ी निहार रही है, इसलिए अब उम्मीद सिर्फ 2024 के लिए बची है। अगर वो भी हाथ से चली गई तो बड़ी फजीहत होगी दोस्तों। मगर हैरानी आपको ये जानकर होगी कि 2023 में शायद प्रधानमंत्री मोदी जी को अपना ही प्रदर्शन पसंद नहीं आया, शायद इसलिए अपने मंत्रियों को काम पर लगने के लिए बोल दिया गया है। पूरा मामला क्या है इस खबर में मैं आपको बताऊंगी दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं देशनीति।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
pm modi ने मंत्री परिषद के सदस्यों के साथ बैठक करते हुए ये कहा कि मंत्री कार्यक्रमों में वीआईपी के तौर पर ना जाएं, पूरे देश का दौरा करें और लोगों को बताएं कि सरकार ने क्या-क्या योजना चलाई है। दोस्तों, इस मीटिंग की अध्यक्षता खुद मोदी जी कर रहे थे। भाजपा विकसित एक संकल्प यात्रा निकाल रही है, विकसित भारत संकल्प यात्रा निकाल रही है। अब ये जो बा, बाकी बचा हुआ समय है, इसको प्रधानमंत्री मोदी जी बचा हुआ समय बता रहे हैं, तमाम मंत्रियों को जाकर कह रहे हैं कि सरकारी योजनाओं के बारे में जा जाकर लोगों को बताओ। राजस्थान में गहलोत सरकार की चिरंजीवी योजना से प्रधानमंत्री narendra modi जी शायद इतने प्रभावित हो गए कि अपनी आयुष्मान भारत योजना का प्रचार प्रसार करवाना चाह रहे हैं, क्योंकि शायद इनको पता है कि कमजोर योजना है। सवाल ये कि जब केंद्र की योजना राजस्थान में काम नहीं आ पाई तो क्या पूरे देश में काम आ पाएगी? अब मोदी जी को राज्य की सरकारों से इस कदर डर लगने लगा है, इस कदर डर सताने लगा है कि न सिर्फ मंत्रियों को काम पर लगाया है बल्कि तमाम राज्यों में होर्डिंग्स बैनर लगाए जाएंगे। दोस्तों, मोदी जी का मानना है कि जनता को यह पता होना चाहिए कि केंद्र सरकार की योजना कौन सी है और राज्य सरकार की योजना कौन सी है। सवाल यह है कि आखिर विपक्षी शासित राज्यों से मोदी जी इतना डर काहे रहे हैं? जब भी केंद्र की कोई योजना लाई जाती है दोस्तों तो एक फॉर्मेट इस्तेमाल किया जाता है। मीडिया वाले पहले उसका प्रचार प्रसार करने के लिए तैयार रहते हैं, सरकार का कोई ना कोई मंत्री उस योजना को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ही डालता है। फिर भी मोदी जी को अपने मंत्रियों को काम पर लगाने की जरूरत पड़ रही है, तो आखिर क्यों पड़ रही है, ये बड़ा सवाल है कि कह रहे हैं जाओ भाई जाओ और योजनाओं का ढिंढोरा पीट कर आओ। क्या वाकई में भाजपा की हालत इतनी ज्यादा खस्ता है, इतनी खराब हो चुकी है कि भाई बिल्कुल ही हद मचा दी, बिल्कुल आप कह लीजिए। प्रधानमंत्री मोदी जी का डर इस कदर झलकेगा शायद किसी ने नहीं सोचा था दोस्तों। 2023 का ये जो विधानसभा चुनाव है, कांग्रेस, rahul gandhi, तमाम विपक्षी नेता ये पहले ही कह चुके हैं साफ सीधे शब्दों में, सेमीफाइनल है 2024 का। सेमीफाइनल में तो हम भाजपा को हराने जा ही रहे हैं, 2024 में केंद्र की सत्ता से मोदी सरकार को उखाड़ने जा रहे हैं, ये भी विपक्ष कह चुका है। खुद rahul gandhi कई बार ये मंच से कह चुके हैं दोस्तों। क्या इस बात का डर सता रहा है BJP को? क्या इस बात का डर है प्रधानमंत्री मोदी जी को? आखिर किस बात का डर है? उन्हें पूरे देश की जनता के सामने इसे जग जाहिर करना चाहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी तो किसी से डरते ही नहीं थे भाई चुनाव के मामले में। तो वो तो जिस मंच पर आ जाएं और जिस मंच पर, जिस राज्य के मंच पर उन्होंने भाषण दे दिया, मतलब उनके समर्थकों के मुताबिक तो वो राज्य भाजपा के हाथ आएगा ही आएगा। लेकिन कर्नाटक में गलतफहमी टूटी, हिमाचल में गलतफहमी टूटी, जहां दोनों ही राज्यों से कांग्रेस ने ही दोस्तों सत्ता से उखाड़ कर फेंक दिया BJP को। वो अलग बात है कि गुजरात में काम नहीं आ पाया जादू, क्योंकि आप कह सकते हैं कि गुजरात एक बड़ा लॉबी वाला राज्य है, जहां से बड़े-बड़े मंत्री, मंत्रीगण जो है, खुद प्रधानमंत्री narendra modi जी गुजरात में आते हैं। और ये कहने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए कि गुजरात में अभी अगर कहेंगे तो BJP मजबूत नजर आती है, लेकिन बाकी के राज्यों का क्या, बाकी जो राज्य है उन राज्यों का क्या? हो सकता है गुजरात में अभी इस वक्त भारतीय जनता पार्टी की सरकार है दोस्तों, धीरे-धीरे करके वहां पर भी जनमत खत्म होने लगे, क्योंकि जिस तरीके की खबरें गुजरात से बीते दिनों सामने आई है, चाहे आप वो बाढ़ को लेकर कह लीजिए, चाहे आप वो डैम के पानी यानी बांध के पानी को छोड़ने के लिए कह दीजिए प्रधानमंत्री narendra modi जी के जन्मदिन के दिन, आपको याद होगा, तो उस, उस लिहाज से गुजरात में भी वो चुनौती सामना, चुनौती का सामना करना पड़ सकता है BJP को। वहीं बात की जाए बाकी के राज्यों की, तो क्या बाकी के राज्यों में प्रधानमंत्री मोदी जी को डर सता रहा है? दोस्तों ये बात तो आपकी जानकारी में होगी कि अभी 5 राज्यों में चुनाव जो है संपन्न होने वाले हैं। एक राज्य बचा है तेलंगाना, तेलंगाना में 30 नवंबर को चुनाव हो जाएंगे और सारा जो भी दारोमदार है फिर 3 दिसंबर को चुनाव आयोग पर रहेगा, काउंटिंग शुरू हो जाएगी, पता चल जाएगा पांचों राज्यों में किस किस की सरकार आ रही है। इन पांचों राज्यों की बात की जाए दोस्तों तो एक तो मिजोरम और एक तेलंगाना, इस पर निगाहें टिकी हुई है, लेकिन बाकी के जो हिंदी भाषी राज्य हैं उस पर भी निगाहें टिकी हुई है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान। ये जो हिंदी भाषी राज्य हैं दोस्तों, इनमें से दो राज्यों की बात की जाए तो कांग्रेस है दो राज्यों में और एक राज्य में BJP है। वहीं बात की जाए तेलंगाना की तो तेलंगाना में भाजपा के आने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं और दूसरी तरफ मिजोरम में भी ऐसे कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं दोस्तों मणिपुर की वजह से, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में मणिपुर में खासकर BJP ने जो गत मचाई है उसके बाद मिजोरम में आना भाजपा के लिए बहुत मुश्किल है। कितनी सीटें लाएगी या किसी के साथ मिली भगत के साथ सरकार बनेगी या आगे आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अगर कांग्रेस की बात की जाए तो कांग्रेस कम से कम पांच राज्यों में से चार राज्यों में मजबूत नजर आ रही है दोस्तों। मिजोरम में क्या होगा कांग्रेस का भी यह भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन वहीं बात की जाए अगर तेलंगाना की तो तेलंगाना में सर्वे बता रहा है कि कांग्रेस आ रही है, मध्य प्रदेश में सर्वे बता रहा है कि कांग्रेस आ रही है, छत्तीसगढ़ में भी कांग्रेस के आने के आसार हैं, यानी सरकार रिपीट होने के आसार हैं। और राजस्थान में भी पहले कहा जा रहा था कि BJP और कांग्रेस के बीच में टक्कर है, लेकिन वहां जाकर क्योंकि देशनीति की टीम राजस्थान पहुंची थी और हमने कई जगह से आपको ग्राउंड रिपोर्ट बताई, उन तमाम रिपोर्ट्स में आपको नजर आया होगा कि कांग्रेस की हालत जो है जमीनी स्तर पर कितनी मजबूत है, कांग्रेस कितनी जमीनी स्तर पर मजबूत है दोस्तों, और उसका जो परिणाम है वो नतीजों में नजर आ सकता है। तो अगर मोटा-मोटे तौर पर देखेंगे तो चार राज्य जो है वो आप कह सकते हैं कि फिक्स्ड तौर पर कांग्रेस के हाथ में आ सकते हैं। हालांकि मतदान नतीजे जब सामने आएंगे तब सारी चीजें पता चल जाएंगी, लेकिन ये पूरी तरीके की संभावना है दोस्तों कि कांग्रेस इन चार राज्यों में आ रही है। लेकिन अगर बात की जाए इन चार राज्यों में जीत की, अगर मान लीजिए इन चार राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनती है तो rahul gandhi की भविष्यवाणी सच हो जाएगी। तो क्या rahul gandhi की भविष्यवाणी से प्रधानमंत्री modi जी घबराए हुए हैं या क्या कारण है? तमाम रैलियों में अपने आप को एक मजलूम की तरह पेश करना कि भाई मुझे तो गालियां दी गई हैं और मुझे इतनी गालियां दी हैं, मेरे को रोज गाली दी जा रही है, नब्बे से ऊपर गाली दी है, सौ से ऊपर गाली दी है। प्रधानमंत्री narendra modi ने खुद को पूरी तरह से दोस्तों एक विक्टिम पेश करने की कोशिश की, लेकिन फिर भी जनता उसको एक्सेप्ट कर पाएगी कि नहीं ये आ, आने वाला वक्त बताएगा। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो 2024 का डर जो है वो प्रधानमंत्री modi को 2023 की वजह से सताने लगा है क्या? ये बड़ा सवाल है जो इस वक्त उठ रहा है दोस्तों। इस सवाल को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।